अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब?
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to our channel. आप लोग कैसे हैं?
बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पे जिसका नाम है
Sajid and Hina Souvenir.
Welcome back. तो सभी वीडियोस जो हमारा आउटडोर का शूटिंग होता है, बट ये वीडियो हम लोग अपने घर पे अपने रूम से वीडियो बना रहे हैं। इसके रीज़न क्या है?
इसका रीज़न ये है कि हम लोग को दिन में टाइम नहीं हो पा रहा है कि दिन में हम लोग बाहर वीडियो बनाएं। अगर टाइम होगा भी तो बाहर ठंड बहुत है, तो एक वो भी रीज़न है कि हम बाहर वीडियो नहीं बना पा रहे और इस चक्कर में हम लोग की कोई वीडियो नहीं आ रही है।
ज़्यादा
बहुत टाइम हो गया, काफ़ी लोग का सारा हमें कमेंट कर रहे हैं, पूछ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा।
बिल्कुल
तो हम लोग सोच रहे थे कि सब लोग के डाउट क्लियर करना है, तो हमने सोचा कि घर पे ही वीडियो बनाते हैं।
घर पे वीडियो बना लेते हैं। और प्लस ये है कि हमारा टाइम मैच नहीं हो रहा है और यहाँ पे ना साढ़े चार होते होते साढ़े चार बजे की शाम होते होते ना अंधेरा हो रहा है, तो कि पॉसिबल है नहीं अंधेरे में वीडियो बनाना। इससे बेहतर है कि हम लोग घर पे आराम से बैठ के वीडियो बनाया जाए।
<laughs>
और प्लस अगर कभी हमारे हमें दोनों को मौका मिला बाहर जाके वीडियो बनाने का तो ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि टॉपिक्स अभी बहुत है, तो कंटेंट बहुत है।
ज़रूर बनाएंगे।
हमारे साथ बने रहिए, हम लोग एक एक करके वीडियोस डालते रहेंगे अपने चैनल्स पे। तो आज का टॉपिक क्या होने वाला है?
आज का टॉपिक होने वाला है PCC पे।
बिल्कुल, तो PCC जो डॉक्यूमेंट्स है उसे पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट कहते हैं, जो कि one of the most important documents माना जाता है इमिग्रेशन प्रोसेस पे। नॉट ओनली इन कनाडा, बहुत सारी कंट्रीज़ की रिक्वायरमेंट होती है ये PCC। इवन अभी Saudi अरब आने वालों के लिए भी PCC बहुत मैंडेटरी कर दिया गया था। तो कनाडा आने के लिए, इमिग्रेशन के लिए कनाडा का PCC बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग के केस में हम लोग Saudi अरब में थे, तो Saudi अरब में का भी PCC आपको चाहिए, प्लस आप जिस कंट्री से बिलोंग करते हो उस कंट्री का भी PCC चाहिए। तो हमारे केस में हम लोगों को दोनों कंट्री से PCC लेना था। तो वही इस प्रोसेस को, इस वीडियो में हम लोग इस प्रोसेस को अच्छे से डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो कैसे हमने PCC अप्लाई किया दोनों कंट्रीज़ के लिए, प्लस कितना टाइम लगता है और क्या-क्या परेशानी हुई <laughs> है ना, क्योंकि इस चक्कर में हम लोग का PCC के लिए हमारा प्रोसेस जो है थोड़ा डिले भी हो गया था, क्योंकि ये गवर्नमेंट का काम है, थोड़ा सा डिले होता है।
<laughs>
तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किए। अभी सऊदी का PCC का, तो सऊदी का PCC के लिए, सऊदी का PCC एक्चुअली तीन तरह से आप ले सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल एक है आप ऑनलाइन पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट भी डाल सकते हो, एक मैनुअल जो कि मैंने लिया था, मैनुअल पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, और एक अगर आप सऊदी से एग्ज़िट हो चुके हो, एग्ज़िट मतलब आप सऊदी छोड़ चुके हो, तो भी आप सऊदी का पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन के थ्रू। तो ये लंबा प्रोसेस है। और फर्स्ट जो पॉइंट बताया मैंने ऑनलाइन पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, उसमें कंपनी का बेसिकली कंपनी अप्लाई करता है, तो वो भी पता नहीं कंपनी कोऑपरेट करेंगे आपके साथ नहीं करेंगे। तो ये दोनों मेरे लिए वॉइड था, नल एंड वॉइड था, ये दोनों मुझे करना नहीं था, मुझे मैनुअल पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट चाहिए था, तो इसलिए मैंने सारा प्रोसेस खुद से किया। मैनुअल के लिए आपको खुद से करना है, आपको अपने कंपनी से कोई भी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप जिस भी प्रोविंस में हो सऊदी में, तो वहाँ का आपको अपने इंडिया का वीएफएस सेंटर पे जाना है। इंडिया का वीएफएस सेंटर में जा जाके आपको एंडोर्समेंट लेटर चाहिए होगा। एंडोर्समेंट लेटर वो लेटर होता है जो कि इंडियन एम्बेसी रिक्वेस्ट कर रहे हैं सऊदी को कि इस बंदे के लिए आप पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट इशू कीजिए। तो ये लेटर लेना सबसे पहले ज़रूरी है। आपको सबसे पहले वीएफएस जाना पड़ेगा। वीएफएस में अपॉइंटमेंट के थ्रू जाना होता है। वीएफएस का आप वेबसाइट में जाएंगे तो वीएफएस में अपॉइंटमेंट आप लेंगे। एंडोर्समेंट लेटर का एक फॉर्म होता है, आप वो फॉर्म फिलअप करेंगे, अपना फ़ोटो अटैच करेंगे वाइट बैकग्राउंड में, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए वाइट बैकग्राउंड में। वो फॉर्म को फिलअप करके आपको वहाँ पे जो काम कर रहे हैं उनको देना है। वो सारा डिटेल्स आपका पासपोर्ट से मैच करेंगे, उसके बाद वो फॉर्म एक्सेप्ट कर लेंगे। और जो फीस होता है अराउंड 95 रियाल का या समथिंग ऐसे फीस था एंडोर्समेंट लेटर का, तो वो एंडोर्समेंट लेटर आपका अराउंड एक हफ्ते में से दस दिन में आता है। तो जब आपका एंडोर्समेंट लेटर आ जाएगा, आपको मैसेज आ जाएगा कि you can collect your endorsement letter जहाँ पे आपने अप्लाई किया था। तो एक बार आपका, या तो आपको उन लोग कुरियर भी कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन है आपके पास। अगर वी एफ एस सेंटर आपके करीब है घर के तो आप जाके कलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि एम्बेसी से वी एफ एस में आएगा, वी एफ एस फिर कुरियर करेंगे तो इसमें थोड़ा लंबा दस दिन की जगह पंद्रह दिन लग सकता है। तो मैंने क्या किया था, हम लोग गए थे वी एफ एस सेंटर से जाके खुद कलेक्ट किया था ताकि टाइम थोड़ा हमारा बच जाए। तो सबसे पहले तो एंडोर्समेंट लेटर आपको चाहिए होगा। फिर एंडोर्समेंट लेटर के बाद जब आपको आ जाएगा तो आपको मोफा जाना पड़ेगा, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स। तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स आप वही देख लेंगे आपके प्रोविंस में कहाँ पे। हमारे केस में हम लोग ईस्टर्न प्रोविंस में थे तो हमारा मोफा सेंटर जो था वो खोबर में था। तो खोबर का मोफा सेंटर में हम लोग गए, अपना ओरिजिनल एंडोर्समेंट लेटर प्लस अपना ओरिजिनल इकामा एंड ओरिजिनल पासपोर्ट के साथ। तो वहाँ पे जाके कुछ नहीं करवाना होता, वहाँ पे आप वहाँ भी सबसे पहले आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा मोफा सेंटर के लिए भी। तो मोफा में जाएंगे आप एंडोर्समेंट लेटर लेके, वहाँ पे उन लोग वेरीफाइड का एक होलोग्राम स्टिकर लगाएंगे प्लस साइन करेंगे वहाँ के जो ऑफिसर होते हैं। तो ये आपको अटेस्टेड करवाना पड़ेगा वहाँ से जाके। Once you got your endorsement letter attested, उसके बाद आपको इकामा, अपना ओरिजिनल इकामा, उसका फ़ोटोकॉपी, ओरिजिनल पासपोर्ट उसका फ़ोटोकॉपी और प्लस ओरिजिनल एंडोर्समेंट लेटर वो लेके आपको पुलिस स्टेशन जाना है। तो पुलिस स्टेशन, वो पुलिस स्टेशन नहीं जाना है जहाँ पे लाइक क्रिमिनल का होता है नॉर्मल पुलिस स्टेशन, ये पुलिस स्टेशन एक सेपरेट होता है जो कि ये सब लेटर्स इशू करते हैं। तो हमारे केस में as we are we were in Jubail, तो जुबेल के रॉयल कमीशन एरिया में हमारा था पुलिस स्टेशन, वहाँ वहाँ भी आपको अपॉइंटमेंट लेके जाना है। ये याद रखना, आप कहीं भी जा रहे हो तो प्लीज़ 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 अपॉइंटमेंट लेके जाना, चाहे वो वी एफ एस हो एंडोर्समेंट लेटर के लिए, चाहे वो मोफा हो वो अटेस्टेड करवाने के लिए, चाहे वो पुलिस स्टेशन हो आपको अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए। तो बिना अपॉइंटमेंट के ही उन लोग अंदर भी जाने नहीं देंगे। तो प्लीज़ प्लीज़ अपॉइंटमेंट लेके जाना। ये सारा चीज़ ईजिली अवेलेबल है, आप जस्ट आप लिखना कि वी एफ एस सेंटर या मोफा अपॉइंटमेंट, आराम से आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा उनका। अपॉइंटमेंट लेना बहुत ज़्यादा कोई डिफ़िकल्ट है नहीं। तो अपॉइंटमेंट एक दिन आप जब ले लिए, वहाँ पे आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाएं, original plus photocopy, endorsement letter का फोटोकॉपी लेके जाना ज़रूरी नहीं है। वहाँ पे आप जाएंगे, वहाँ पे के जो ऑफिसर हैं वो सारा चीज़ चेक करके वेरीफाई करके वो सारा डॉक्यूमेंट्स रख लेंगे आपका, ओरिजिनल आपको वापस कर देंगे। एंडोर्समेंट लेटर ओरिजिनल रखेंगे, प्लस इकामा का फ़ोटोकॉपी, पासपोर्ट का फ़ोटोकॉपी वो रख लेंगे और वो आपको एक डेट दे देंगे कि ठीक है इस दिन आके आप अपना पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट कलेक्ट कर लीजिए। तो एक हफ्ते का मोस्ट प्रॉब्ली एक हफ्ते से दस दिन का डेट देते हैं वो ओरिजिनल पुलिस सर्टिफिकेट इशू करने के लिए। तो वंस आपका वो डेट आ जाएगा तो आप वापस जाओ वहाँ पे। उस टाइम आपको अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके पास एक वो होगा, पर्ची होगा, उन लोग देते हैं एक पर्ची, एक रिसीट देते हैं, तो वो रिसीट लेके जाओ, आप दिखाओ गेट पे कि हाँ मुझे कलेक्ट करना है अपने PCC, वो बता देंगे कि हाँ ठीक है यहाँ आ जाइए। तो उसमें उस दिन आपको PCC आपके हाथ में आ जाएगा। एक once you receive your PCC, आपको वापस से मोफा जाना है, मोफा का अपॉइंटमेंट लेना है, वहाँ जाके फिर आपको अटेस्टेड करवाना है। तो ये प्रोसेस थोड़ा लंबा है, बट ये है कि आप खुद से कर रहे हो, आप किसी के ऊपर डिपेंड नहीं हो, ठीक है।
हम्म।
हमारे केस में एंडोर्समेंट लेटर में कुछ गलती हो गई थी, एंडोर्समेंट लेटर इशू करने का जो फॉर्म होता है उसमें हम लोग कुछ गलती कर दिया था, तो इसलिए हम लोग और फिर वीएफएस का जो अपॉइंटमेंट मिला वो पंद्रह दिन का बाद का मिला अगेन। तो ये सब गलती मत करना, फ़ोटो लेके जाना, passport size photo, white background का पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लेके जाना है आपको, फॉर्म अच्छे से फिल करके जाना है, क्योंकि वन एक बार अगर आप गलती करोगे तो वहाँ पे काफ़ी भीड़ होती है, उन लोग की भी गलती नहीं है कि आपको ज़्यादा टाइम दे सके, तो इसलिए बहुत सारे लोग लाइन पे रहते हैं, तो बस उन लोग जल्दी जल्दी करेंगे और अगर आपका डॉक्यूमेंट्स ओके है तो they will accept, otherwise कि नहीं फिर से आप जाओ, आप नया अपॉइंटमेंट लेके आओ। तो हमारे साथ यही हुआ था, एंडोर्समेंट लेटर इशू करने में बहुत टाइम लग गया हमारा, एक महीने से ज़्यादा लग गया था, जो कि दस पंद्रह दिन में हो सकता था। तो यही है, सबसे पहले आपको एंडोर्समेंट लेटर इशू करवाना है, एंडोर्समेंट लेटर आ गया, मोफा जाना है अटेस्टेड करवाना, उसके बाद पुलिस स्टेशन का अपॉइंटमेंट लेना है, पुलिस स्टेशन वाले पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट इशू कर देंगे, उसके बाद वापस से मोफा जाना है अटेस्टेड करवाने, आपका काम ख़त्म है, पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट आपके हाथ में है।
हम्म। कंप्लीटेड।
अब इंडिया का कैसे करना है? इंडिया का तो वैसे बहुत आसान है, आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, लेकिन इसमें टाइम बहुत लगेगा। तो चलिए हम मैं अपने स्क्रीन पे लेके चलता हूँ आपको, तो ये सारा प्रोसेस आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कैसे। तो ये वेबसाइट है जहाँ से आपको PCC अप्लाई करना है। ये वेबसाइट में जाके मिसलेनियस सर्विस में जाएंगे तो यहाँ पे नंबर वन में ही पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट 94 डॉलर रियाल, और यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स दिया हुआ है कि ये जो लिंक है, लिंक से आपको फॉर्म में लेके जाएगा ये लिंक, और क्या-क्या चीज़ चाहिए डॉक्यूमेंट्स वो भी मेंशन है यहाँ पे। तो हम लोग ये लिंक पे क्लिक करेंगे और ये एक ऐसा वेबसाइट हमारे सामने खुल जाएगा पासपोर्ट सेवा का। उसके बाद नंबर टू में ही है apply for PCC police clearance certificate, उस पर क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म हमारे सामने खुल जाएगा। ये फॉर्म आपको अच्छे से करेक्ट इन्फॉर्मेशन के साथ फिलअप करना है और सबमिट कर देना है। ये फॉर्म आपका इंडिया में सबमिट हो जाएगा, उसके बाद आपका PCC का जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस था इंडिया का PCC के लिए। इसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि आपका पासपोर्ट आपके पास नहीं रहेगा, आपको आपके पासपोर्ट आपका पासपोर्ट जो है आपको वीएफएस सेंटर में सबमिट करना होगा। वो ओरिजिनल पासपोर्ट आपका इंडिया जाएगा, इंडिया जाएगा तो आपको हर चीज़ मैसेज पे रिसीव होता रहेगा कि इंडिया पहुंच गया है, फिर पुलिस स्टेशन पहुंच गया। तो जो एड्रेस आप डालेंगे वहाँ पे, आपका जो घर का पुलिस स्टेशन होगा करीबी, वहाँ पे आपका जाएगा पासपोर्ट। जैसे कि पासपोर्ट इशू के लिए जो प्रोसेस होता है वहाँ पे, लाइक आपका एप्लीकेशन जाता है एक पासपोर्ट ऑफिसर के पास, वो फिर आपको आपके घर आते हैं, फिर सारे डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं, सब चीज़ वैसे ही होने वाला है। तो मेरे केस में क्या था कि मेरा पासपोर्ट मेरे पुलिस स्टेशन में पहुंचा तो मेरे पास मैसेज आ गया, क्योंकि पासपोर्ट मेरे पास था नहीं और मुझे थोड़ा सा जल्दी था, क्योंकि एक तो ये होता है कि सऊदी का PCC जो है वो सिर्फ तीन महीने के लिए वैलिड होता है। तो मैंने थोड़ा लेट कर दिया था इंडिया PCC का, मुझे पता नहीं था कि इतना टाइम लगता है। ये प्रोसेस है इंडियन PCC का। तो एक बार आपका सब चीज़ हो जाएगा, वहाँ से फिर पासपोर्ट आपको कुरियर होके Saudi अरब आएगा, उसके बाद आपके पास मैसेज आएगा कि आपका PCC और पासपोर्ट दोनों चीज़ आ चुका है।
हम्म।
तो ये सारा प्रोसेस है सऊदी PCC और इंडियन PCC का, जिसमें अराउंड दो महीने लग गए थे। तो लोग इस प्रोसेस को करें बिफोर हैंड, ताकि आप लोग भी मेरे तरह फंसे नहीं, <laughs> है ना। तो ये था हमारा आज का टॉपिक।
और मैं सब लोग से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, जो सब लोग कमेंट करते हैं हम लोग के लिए जॉब देखें कनाडा में, ये सीरियसली हम लोग के हाथ में नहीं है।
<laughs>
सीरियसली मतलब हमारे हाथ में कैसे हो सकता है?
हमारे हाथ में नहीं, क्योंकि हम लोग खुद रेफरेंस के थ्रू आए हैं।
हम हम्म।
हम लोग भी काफ़ी सालों से मेहनत कर रहे थे, इसके पीछे लगे हुए थे, तो ऊपर वाले का था मंजूर हमें यहाँ आना था।
बट ये है कि अगर आप लोग सच में आना चाहते हैं, अगर मान लो जो जो हम लोग को कमेंट किए हैं, वो जो जो सब सब के लिए हम विश करेंगे, उनके लिए दुआ करेंगे कि सबका सक्सेस।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
आप लोग हिम्मत मत हारिएगा, जैसा भी हो अपना कनेक्शन बनाइए, अपने प्रोफेशन से रिलेटेड आप लिंक्डइन पे कनेक्शन बनाइए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
कोई रिप्लाई नहीं कर रहा है, किसी किसी ने हमसे बोला कि रिप्लाई नहीं करते हैं, हो सकता है ऐसा भी होगा कि कोई रिप्लाई नहीं करेगा, कोई आपसे बात नहीं करेगा, बट कभी ना कभी तो कोई होगा ऐसा जो आपको जेन्युइन मिलेगा वहाँ पे कंपनी, जिससे आप कनेक्ट हो सकते हैं, अपने आगे का प्रोसेस शुरू कर सकते हैं, अपना इंटरव्यू अगर वो हायर कर रहे हैं तो।
हम्म। बिल्कुल।
ऐसा भी है कि यहाँ से बहुत सारी कंपनियाँ ऐसे हैं कि डायरेक्टली वो आउट ऑफ कनाडा नहीं हायर कर रहे हैं, नहीं हायर करेंगे।
नहीं हायर करते।
आप अगर यहाँ हैं तो आपकी यहाँ जॉब लगना बहुत ईजी है, बट आप यहाँ नहीं हैं कनाडा में तो बहुत मुश्किल है, सीरियसली
क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि ये पूरे कंपनी के हाथ में भी नहीं है, क्योंकि ये इसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व है।
नहीं है।
तो गवर्नमेंट जब तक एल एम आई इशू नहीं करेगा कंपनी कुछ भी नहीं करता है।
गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट है, नहीं कर सकते।
तो और गवर्नमेंट के पास सारे डिटेल्स है कि उनके पास कितने बंदे हैं, इस प्रोफेशन में कितने बंदे हैं। L M I is basically a demand letter कि मुझे इस जॉब के लिए कनाडा पे कोई लेबर नहीं मिल रहा है तो हम लोग बाहर से लेबर मंगवाना चाहते हैं।
एग्जैक्टली.
तो ये सारा डिटेल्स गवर्नमेंट के पास रहता है। तो पूरा हर चीज़ ऐसे ही एल एम आई इशू नहीं होता है।
वो पूरा चेक करेंगे। नहीं होता है,
तो इसके लिए इस इस एल एम आई में बहुत सारा स्कैम भी हो रहा है, बहुत सारा फ्रॉड भी हो रहा है। तो इसलिए बिल्कुल बच के रहिए।
उस चीज़ से आप लोग बचें,
बहुत सारा पैसा आप लोग का हार्ड एंड मनी है, फालतू में आप लोग कहीं पे किसी को बिना जाने बिना पहचाने मत दे देना।
नहीं दीजिए। अगर कोई भी आपको ऑफर करता है, इजीली आपका प्रोसेस हो जाएगा, आपको सैलरी अच्छी ऑफर कर रहे हैं, वो फ्रॉड है, हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट वो फ्रॉड है।
हम्म। बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी हंड्रेड परसेंट फ्रॉड है।
क्योंकि कोई भी यहाँ पे नहीं, किसी भी कंट्री में जाने के लिए इजी नहीं है। आप लोग भी इतना टाइम से अप्लाई कर रहे हैं, देख रहे हैं, आपको भी पता है ये चीज़ का, तो इजी कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल।
बस आप लोग ट्राई करते रहिए, इंशाल्लाह आप लोग का भी होगा, आप भी यहाँ पे इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह। तो हम लोग आप लोग सबके लिए गुड विशेस हमारे तरफ से।
All the best.
All the very best, keep trying and keep supporting us. और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।
बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।
बिल्कुल।